और एक तरफ रेवड़ियों का शोर है और दूसरी तरफ संविधान, आरक्षण, हिंदू मुसलमान, यही सब होता दिख रहा है। वाकई में ये तो बात सच है राजीव कि आखिर किस मुद्दे पर चुनाव हो रहा है, सब कुछ यहाँ पर एकदम रायता फैला दिया गया है, बिल्कुल मेस क्रिएट कर दिया गया है। पार्टियां यहाँ पर इतनी सारी सामने आ गई है, एक ही पार्टी के दो दो धड़े यहाँ पर सामने दिख रहे हैं, कहां किसे वोट किया जाए किसी को कुछ नहीं पता। तो अब ऐसे में जब जनता महंगाई से जूझ रही है, 400 रुपए किलो लहसुन खरीदने पर मजबूर है, किसान परेशान है, बेरोजगारी यहां पर चरम पर है, राज्यों पर कर्ज बढ़ रहा है, बावजूद उसके सिर्फ राजनीतिक पार्टियों का वही कोर एजेंडा, हिंदू मुसलमान, धर्म और जाति। राजीव,
देखिए, ये तो हिंदुस्तान की राजनीति में इन दिनों आप देखिए कहीं भी चुनाव होता है तो ये बातें कही जाती हैं, हिंदू मुसलमान की बात। और दरअसल ये बात अभी कल जो सामने आई वो इसलिए आई कि उलमा बोर्ड ने Maharashtra विकास अघाड़ी के नेताओं को एक चिट्ठी लिखी जिसमें उन्होंने कहा कि हमें मुसलमानों का समर्थन आपको तभी प्राप्त होगा जब आप हमारी शर्त सत्रह शर्तें पूरी करेंगे।
हम्म
उसमें वक्फ बोर्ड बिल का विरोध करना है, मुसलमानों के लिए आरक्षण की डिमांड है, आरएसएस पर बैन है, तमाम बातें जो आ, कही गई उलमा बोर्ड की चिट्ठी पर। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने उस पर हमला किया और कहा कि देखिए अगर एमवीए की सरकार आएगी तो मुसलमानों को आरक्षण देंगे। आ, ये सब बातें चुनाव में चुनाव के मुद्दों को डाइवर्ट करने के लिए दोनों तरफ से कही जाती हैं। आरक्षण की बात जो rahul gandhi यहाँ पर Maharashtra के इलेक्शन में कर रहे हैं, Maharashtra का चुनाव जीतने के बाद Maharashtra की सर, कोई सरकार संविधान में बदलाव क्या कर सकती है, उसकी क्या संविधान बदलने में एक राज्य सरकार की क्या भूमिका है, ये सारे लोगों को जिन्हें भी संविधान का एबीसीडी है उसको पता है। हाँ, लोकसभा चुनाव में वो 400 के नारे पर जब उन्होंने ये नैरेटिव सेट किया कि संविधान बदलने के लिए 400 की सीट चाहिए, तो उसका असर निश्चित तौर पर लोकसभा चुनाव में हुआ था। और सबसे ज्यादा घाटा अगर nda को, bjp को हुआ था तो वो Maharashtra में हुआ था। Maharashtra में चुनावी लोकसभा का चुनाव हारने के बाद महायुति की सरकार के कान खड़े हो गए और वो जो कुछ भी कर सकते थे, आप देखिए जून में ही, जून के अंतिम हफ्ते में शिंदे सरकार ने कैबिनेट की बैठक की और तुरंत लाड़की बहना योजना को शुरू किया, पंद्रह सौ रुपये खाते में डालने का फैसला किया। और इसीलिए कहते हैं कि Maharashtra का इलेक्शन लेट किया गया कि महिलाओं के खाते में कुछ महीनों के पैसे चले जाएं और उसका असर जमीन पर होते हुए मैं दिखता हूं, ये मैं देखता हूं, ये मैं आसानी से कह सकता हूं। मैं गांव देहात के इलाकों में जाता हूं, पंद्रह दिन से ज़्यादा मुझे हो गए जब मैं Maharashtra के गांव ग्रामीण इलाकों में जाता हूं, महिलाओं से बात करता हूं, ज़्यादातर कोशिश करता हूं जानने की कि महिलाओं के खाते में आया कि नहीं और उसका क्या असर है। दिवाली के ठीक पहले साढ़े सात हज़ार रुपये गरीब महिलाओं के खाते में आना महायुति को इस चुनाव में खड़ा कर दिया है, ये इससे मैं इनकार नहीं कर सकता। दूसरी बात, जमीनी स्तर पर अगर आप देखेंगी, नेताओं के भाषण और रैलियां तो जैसी होती है आपको पता ही है, लेकिन जमीनी स्तर पर Maharashtra में मुझे लगता है कि कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज जो कैंडिडेट अच्छा है, जिसने अच्छा काम किया है या पिछले पाँच वर्षों में जनता के बीच उठा बैठा है, ज़्यादा असर इस बात का मुझे दिखाई देता है। लोग कैंडिडेट्स के बारे में ज़्यादा बात करते हैं, लोग कौन चीफ मिनिस्टर बनेगा। आप Maharashtra की जनता इसकी आदती हो चुकी है, पार्टियों का टूटना, इधर से उधर जाना, कौन मुख्यमंत्री बनेगा नहीं बनेगा, कौन किसके साथ रहेगा नहीं रहेगा। Maharashtra की जनता ये बखूबी जानती है कि चुनाव के पहले का दूसरा खेल है, चुनाव के बाद का दूसरा खेल है, कौन किसके साथ रहेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन उसका अपना उम्मीदवार कौन ठीक है। कहीं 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 पार्टी का, जैसे मुंबई के बहुत इलाकों में जो शिवसेना का दबदबा है, राष्ट्रवादी congress पार्टी का कुछ इलाकों में बहुत दबदबा है, शरद पवार गुट का, कई अजीत पवार के साथ बहुत महत्वपूर्ण नेता हैं जिनका अपने क्षेत्र में बहुत ही मजबूत जनाधार है, तो वो वो वहाँ पर मजबूत है। congress पार्टी की का एक बेल्ट है और उसके कुछ नेताओं का जनाधार है। भारतीय जनता पार्टी का शहरी इलाकों में बहुत ही अच्छा जनाधार है और भारतीय जनता पार्टी ने ग्रामीण इलाकों में भी अपनी पैठ बनाई है, सबसे ज़्यादा सीटों पर वो चुनाव लड़ रही है। और ये ये सारी चीज़ें एक तरफ है और चुनाव को अपनी पिच पर ले आने की पूरी कोशिश congress पार्टी भी कर रही है और bjp भी कर रही है। लेकिन जो यहाँ की रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं, खास करके अजीत पवार गुट, शरद पवार गुट, उद्धव ठाकरे और शिंदे, ज़्यादा आपको इनके बयान या इनकी बातें आपको ज़्यादा सुनने में नहीं आ रही होगी, डिबेट में नहीं आ रही होगी, लेकिन असल में ये चार पार्टियां ज़्यादा मजबूती से, ज़्यादा रणनीतिक तरीके से चुनाव यहाँ पर लड़ रही हैं, क्योंकि इन चारों पार्टियों का, दोनों शिवसेना का और दोनों एनसीपी का, ये चुनाव उनके जीवन मरण का है, उनके एग्जिस्टेंस का है।
हम्म।
शरद पवार की पार्टी हाथ से निकल जाएगी उसका है, उद्धव ठाकरे के हाथ से पार्टी निकल जाएगी ये उसका चुनाव ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत उस तरीके से लगा रखी है अगर आप देखें, और बहुत ज़्यादा ये मैटर करता है। हिंदू मुसलमान और मुस्लिम आरक्षण की बात गृह मंत्री और प्रधानमंत्री पूरे लोकसभा चुनाव में करते रहे, और टीडीपी चंद्रबाबू नायडू जो इनके समर्थन से सरकार चल रही है, उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में लिखा हुआ है कि वो मुस्लिमों को चार परसेंट का आरक्षण देंगे। और आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से बताऊं, बहुत ही हैरत अंगेज बात, आ, मुझे नहीं लगता जितना मैंने राजनीति को देखा है और जितना पढ़ा है, मुझे नहीं लगता, आप याद कीजिए बारह जून को चार जून को नतीजे आए थे, जून के महीने में ही प्रधानमंत्री ने भी शपथ ग्रहण किया, उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने भी शपथ ग्रहण किया और चंद्रबाबू नायडू ने भी आंध्र प्रदेश का शपथ ग्रहण किया। आज कितने महीने हो गए, अभी तक चंद्रबाबू नायडू ने आंध्र प्रदेश का बजट पेश नहीं किया है, क्योंकि उन्होंने जो चुनावी वायदा किया था मौल मस्जिद के इमामों को तनख्वाह देने का, हज जाने वालों को एक लाख रुपए देने का, मुसलमानों को चार परसेंट आरक्षण दे, देने का और ईदगाह बनवाने का, वो सारे जो वायदे हैं अब उसको थोड़ा और लिंगर ऑन करते जा रहे हैं। और शायद आज़ादी के बाद भारत के, मुझे हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि पाँच महीने से ज़्यादा हो जाए किसी राज्य सरकार ने अभी तक बजट ही नहीं पेश किया है। तो ये अलग अलग अपने अपने सहूलियत के हिसाब से अपनी अपनी वोट बैंक को, अपनी अपनी चुनावी राजनीति को, रणनीति को लेकर पार्टियां अपनी अपनी बात कह रही हैं। rahul gandhi वही संविधान, वही जातीय जनगणना को लेकर फिर Maharashtra के कोने कोने में घूम रहे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह राष्ट्रीय स्तर पर जो नेता यहाँ पर आ रहे हैं वो बार बार congress पार्टी को इसी आधार पर घेरते हैं कि पहले धर्म के आधार पर उन्होंने भारत पाकिस्तान का बंटवारा किया और अब इक्कीसवीं शताब्दी में अब वो जाति की बात को लेकर उतरे हैं मैदान में और ये भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं। दूसरी तरफ तमाम आंकड़े देकर, तमाम बातों को देकर rahul gandhi 50 परसेंट की आरक्षण सीमा को खत्म करने की हर जगह वायदा कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं और इन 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 आ, मुद्दों के इर्द गिर्द चुनाव को लाने की कोशिश दोनों तरफ से की जा रही है।
बिल्कुल, तो अपनी अपनी पिच पर अपने अपने नैरेटिव सेट करने की यहाँ कोशिश की जा रही है। लेकिन मेरा एक सवाल ये यहाँ पर आपसे कि ठीक है, आरक्षण के नाम पर एक दूसरे को घेर जरूर रहे हैं, लेकिन जनता के बीच क्या वाकई में, क्योंकि ये सिर्फ Maharashtra का सवाल नहीं है, Jharkhand की आप बात कर लीजिए, UP की आप बात कर लीजिए, जिस आरक्षण और संविधान के नैरेटिव ने लोकसभा में सत्ता पक्ष bjp को जितना नुकसान पहुंचाया, उसकी काट भी तो ढूंढी गई ना, बटेंगे तो कटेंगे। सीधे तौर पर अब उसी से यहां पर विपक्ष को जो है बैकफुट पर लाने की कोशिश कर रही है bjp.
देखिए, बटेंगे तो कटेंगे का नारा का बहुत असर मुझे Maharashtra में उस तरह से दिखाई नहीं दे रहा है जिस जितना इसका असर उत्तर प्रदेश में दिखाई देता है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप वोटों के लिहाज से देखेंगी तो Maharashtra में साढ़े ग्यारह बारह परसेंट के आसपास माइनॉरिटी के वोट्स हैं और वो भी नौ सीटों पर सिर्फ 40 परसेंट से ज़्यादा है और करीब 38 सीटें ऐसी हैं जहां 20 परसेंट है और उनका कंसंट्रेशन मुंबई की सीटों पर 15 से 20 परसेंट के आसपास होता है।
हम्म
हिंदू मुसलमान में Maharashtra का चुनाव बहुत हो जाए इसकी संभावना कम मुझे दिखाई देती है। लेकिन देखिए, बाबा साहब अंबेडकर, ज्योतिबा फुले का जब आप नाम लेते हैं, छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम लेते हैं, तो Maharashtra के लोगों की भावनाएं इन लोगों के साथ बहुत जुड़ी हुई हैं।
हम्म
और ये रिजर्वेशन की जो बात होती है, ये एक तबका, मैं हमेशा ये बात कहता हूं पूजा, ये समझने वाली बात है। इंटरेस्टिंग बात, एक और फैक्ट बता दूं, शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने एक भी मुसलमान कैंडिडेट नहीं दिया, एक भी मुसलमान कैंडिडेट शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने नहीं दिया, भारतीय जनता पार्टी ने नहीं दिया। सबसे ज्यादा आठ मुस्लिम कैंडिडेट congress पार्टी ने दिए हैं और उसके बाद सेकंड नंबर पर अजीत पवार ने दिए, चार मुस्लिम कैंडिडेट उनके हैं। और अजीत पवार ने हमेशा शरद पवार के साथ जो राजनीति की वह हिंदू मुसलमान, इसीलिए वो yogi adityanath की के बयान से तुरंत खारिज कर देते हैं, उससे अपने आप को दूर कर लेते हैं। तो एक बात तो ये, दूसरी बात मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि संविधान का महत्व और संविधान का जो जो दिलों तक उतरने की बात है वो समाज के उस तबके में है जिनका जीवन संविधान आने से पहले इसी समाज में, इसी देश में नारकीय था, जिन्हें ताकत मिली, जिन्हें शक्ति मिली, जिस जिन्हें सामाजिक मान्यता मिली, जिन्हें बहुत हद तक आर्थिक समानता मिली, वो वो तबका संविधान पर कोई बात आने पर, आंच आने पर जबरदस्त रिएक्ट करता है और वो उसी तबके को, उसी के तार झंझोड़ने की कोशिश rahul gandhi बार बार करते हैं, क्योंकि वो तबका एक बड़ा वोट बैंक है।
बिल्कुल, तो ऐसे में राजीव यहाँ लोकल मुद्दे ज्यादा हावी दिखेंगे क्योंकि ठीक है लोकसभा चुनाव वो देश का चुनाव था, इसलिए संविधान का मुद्दा वो पिच काफी मजबूत विपक्ष की दिखाई दी, लेकिन ये विधानसभा का चुनाव है, लोकल जो पार्टीज है उनका भी यहाँ पर प्रतिनिधित्व उतना ही शक्तिशाली दिखता है, मजबूत दिखता है।